सभी को नमस्कार। आज के नए वीडियो में आपका स्वागत है। मैं आपको आधुनिक भारत के आगामी महानतम मंदिर के बारे में अपडेट दूंगा, जो कि Ayodhya के भव्य श्री राम मंदिर से संबंधित है, जिसका निर्माण तीव्र गति से चल रहा है और यह लगभग 75% पूरा हो चुका है। इस मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह अगले साल 2024 जनवरी में आयोजित होने की संभावना है, जिसमें भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी भी शामिल हो सकते हैं। राम मंदिर ट्रस्ट के मुताबिक राम मंदिर की पहली मंजिल का निर्माण इसी साल पूरा हो जाएगा। मंदिर निर्माण समिति के अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्रा ने कहा है कि Ayodhya में निर्माणाधीन तीन मंजिला राम मंदिर के भूतल का निर्माण दिसंबर अंत तक पूरा हो जाएगा और 22 जनवरी 2024 को प्राण प्रतिष्ठा होने की उम्मीद है। मिश्रा ने यह भी कहा है कि एक उपकरण डिजाइन करने का काम चल रहा है, जिसे मंदिर के शिखर पर स्थापित किया जाएगा, जिससे हर साल रामनवमी के दिन गर्भगृह में देवता के माथे पर सूर्य की किरणें क्षण भर के लिए पड़ेंगी। उन्होंने कहा कि इसे बेंगलुरु में बनाया जा रहा है और इसके डिजाइन की देखरेख वैज्ञानिक कर रहे हैं। सूत्रों के अनुसार मंदिर ट्रस्ट ने 14 जनवरी को मकर संक्रांति के बाद राम मंदिर में रामलला के अभिषेक की प्रक्रिया शुरू करने और रामलला की प्राण प्रतिष्ठा करने का 10 दिवसीय अनुष्ठान करने का निर्णय लिया है। राम मंदिर का गर्भगृह तैयार हो रहा है। राम मंदिर का निर्माण इस दृष्टि से किया जा रहा है कि इसकी संरचना कम से कम 1000 साल तक चलेगी। मंदिर का निर्मित क्षेत्र 2.5 एकड़ है और इसमें परिक्रमा पथ भी शामिल कर लिया जाए तो इस परिसर का कुल क्षेत्रफल लगभग 8 एकड़ है। मंदिर के निर्माण पर अब तक लगभग 900 करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं और अनुमान है कि परिसर के समग्र निर्माण पर लगभग 1700 करोड़ रुपए से 1800 करोड़ रुपए खर्च होंगे। राम मंदिर का पूरा परिसर लगभग 70 एकड़ भूमि में तैयार हो रहा है, जहां लाखों भक्त एक साथ मंदिर में भगवान राम के दर्शन कर सकेंगे। बता दें कि राम मंदिर का निर्माण कार्य श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के देखरेख में लार्सन एंड टुब्रो कंपनी कर रही है। इस मंदिर का निर्माण राजस्थान के बंसी पर्वत के बलुआ पत्थरों से हो रहा है।
इस मंदिर का डिज़ाइन चंद्रकांत सोमपुरा से ने अपने बेटों के साथ बनाई है। यह मंदिर नागर शैली में बनाया जा रहा है। मंदिर का प्रवेश द्वार पूर्व की ओर होगा, जो गोपुरम शैली में होगा। मंदिर की दीवारों पर भगवान राम के जीवन को दर्शाने वाली कलाकृतियां प्रदर्शित होंगी। मंदिर का गर्भगृह अष्टकोणीय आकार का है और इसका निर्माण मकराना मार्बल से किया जा रहा है। मंदिर 161 फीट ऊंचा है, जिसमें पांच गुंबद है और एक टावर है। मंदिर तीन मंजिला होगा। इस मंदिर परिसर में गर्भगृह, कीर्तन मंडप, नृत्य मंडप, रंग मंडप और दो प्रार्थना मंडप होंगे। मंदिर में सभी दरवाजे और खिड़कियां सागौन की लकड़ी से बनाए जा रहे हैं। मंदिर में भगवान राम की दो मूर्तियां रखी जाएंगी। एक जो वास्तविक मूर्ति होगी, जो 1949 में मिली थी और दशकों तक तंबू में रही थी। दूसरी बड़ी मूर्ति होगी जिसका निर्माण कार्य चल रहा है। मंदिर का प्रथम तल लगभग पूरा बन चुका है। प्रथम तल पर खड़े खंभों की ऊंचाई लगभग 10 फीट है। 170 खंभों पर खड़ा मंदिर का भूतल हो प्रथम तल है, जिसमें देवी देवताओं का भी खूबसूरत नक्काशी किया जा रहा है। इसके अलावा मंदिर की दीवारों और छतों पर भी खूबसूरत नक्काशी की गई है। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही अन्य वीडियो के लिए। मिलते हैं फिर एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम।